तो लगातार अलग अलग जगहों से अलग अलग तस्वीर आ रही है LockDown के दौरान। क्या कुछ हालात हैं? कई ऐसे मजदूर हैं जो बाहरी देशों से, महानगरों से, यहाँ पर बाहरी राज्यों से, माफ कीजिएगा, यहाँ पर पहुंच तो रहे हैं, लेकिन वो अपने गंतव्य तक पहुंचने की इतनी बेसब्री है। लेकिन कोशिश की जा रही है कि उन्हें जहां पर वो पहुंचे हैं वहीं पर उन्हें क्वारंटाइन किया जाए ताकि वो भी सुरक्षित रह सके और बाहर जो लोग हैं वो भी सुरक्षित रह सके। तमाम जानकारी के लिए हमारे साथ संवाददाता अभिषेक बने हुए हैं, उनके पास रुख करते हैं। अभिषेक, LockDown के बाद आज सातवां दिन है, वहां पर क्या स्थिति है? क्योंकि देखा गया, कल भी आपने एक तस्वीर दिखाई थी कि कई जगहों से कुछ लोग वहां इकट्ठा हुए थे, कई जगहों से मजदूर वहां पर पहुंच रहे हैं जिन्हें अभी तक अपने घर तो जाने नहीं दिया गया है, लेकिन उन्हें क्वारंटाइन करने की बेहद ज्यादा जरूरत है। कल भी एक खबर आई जहां पर देखा गया कि पलामू, कोडरमा कई जगहों पर बसेस से मजदूरों को उनके घर तक भेजा गया। सीएम ने इस पे कड़ी कार्रवाई करने की बात भी कही है।
जी बिल्कुल सही कहा अमिता कि कल जो तस्वीरें हमने दिखाया था उस तस्वीरों को अगर हम आज के संदर्भ में देखें तो भीड़ भाड़ जो है, चूंकि बाजार सड़कें तो सुनी है, लेकिन जो बाजार हैं खासतौर पे सब्जी के दुकान दुकानों में या राशन पानी के जो दुकान में या फिर जो आम दिनचर्या के जो सामान है उसको लेने के लिए अभी भी लोग सड़कों पे बाहर निकले हैं। हालांकि कुछ देर बाद कुछ लोग सामानों की खरीदारी करने के बाद स्वतः वापस घर आ जाएंगे, ऐसा हम उम्मीद करते हैं कि कुछ ही देर में सड़कें सुनी देगी। हालांकि जो एक बार हम आपको सीधे तस्वीर दिखा देते हैं, हम Dhanbad की ये बरवड्डा धैया रोड में है और देखिए Dhanbad के बरवड्डा धैया रोड में इस वक्त में सड़कें सुनी है। तकरीबन आप देखिए कि दिन के दस बज के दस मिनट हो रहे हैं और अभी भी सड़कें जो है सुनी है। यहाँ पर जो आवाजाही है वो बिल्कुल जो आवश्यक सेवा में जुड़े हुए लोग हैं वही हैं। लेकिन एक दूसरी तस्वीर आपको दिखाना चाह रहे हैं अमिता, जो बहुत ही अच्छी तस्वीर है। यानी गांव के लोग तो जागरूक है ही, शहर के लोग भी जागरूक है, लेकिन शहर में भी कई ऐसे हमारे यहाँ मलिन बस्ती है जहां पर लोग जो है गरीब लोग रहते हैं। हम बात कर रहे हैं कोरोना की, तो उसी कोरोना के बीच में एक नया तस्वीर आपको दिखा रहे हैं। ये सामने देख रहे हैं कोरंगा पट्टी, ये कोरंगा पट्टी है, ये सीधैया रोड में है और ये शहर के बीच में स्थित है। इस कोरंगा पट्टी की खासियत आपको बताऊं, अपने कैमरामैन को कहूंगा कि जरा पैन करके दिखाई इस बस्ती को। ठीक इस बोर्ड से ठीक सामने की जो आपको नजर आ रहा होगा ये बस्ती, ये बस्ती जरा सा देखिए, ये बस्ती मलिन बस्ती है, उन गरीब लोगों की बस्ती है जो यहाँ के जो लोग हैं उनके घरों में दाई का, नौकर का काम यानी मेड सर्वेंट का काम करते हैं ज्यादातर यहाँ पे जो लोग हैं। लेकिन इनकी जागरूकता देखिए कि बजाबते इन्होंने एक बैरिकेटिंग कर रखा है बांस बल्ला से और वहां पे लिखा है कोरोना वायरस के लिए ये रास्ता बंद है, कृपया इसका पालन करें, कोई भी रोड पर नहीं निकले। जैसा हम अपने कैमरामैन को कहेंगे कि पैन करके इस तस्वीर को दिखाए भी और अंदर तक जहां तक तस्वीर नजर आ रही है, दरअसल उसमें ये सभी मलिन बस्ती से लोग हैं। हालांकि इनकी तकलीफ यह है कि दिनचर्या इनकी अगर कहें तो अब इनकी दिहाड़ी मारी गई है, जो ये काम करने जाते थे घर से बाहर अब नहीं जाते, तो इन्हें मदद की जरूरत है। विशेष रूप से इन्हें खाने पीने की दिक्कतें भी होगी, लेकिन उसके बावजूद भी इनकी जागरूकता देखिए कि ये काफी जागरूक है और जागरूक ही नहीं बल्कि प्रधानमंत्री हेमंत सोरेन के जो अपील है उसका पालन कर रहे हैं और अक्षर अक्षर पालन कर रहे हैं। फिलहाल ये जिन अफसरों के घर में जाते थे नौकरी करने के लिए, जिन नेताओं के घर में काम करने जाते थे या आसपास के जो लोगों के घर में काम करने जाते थे, वहां पे इन्होंने काम करना बंद कर दिया है। अब ये घरों में ही रह रहे हैं, नहीं जा रहे हैं। जाहिर है ऐसे में परेशानी इनको आती होगी, लेकिन ये परेशानी से बड़ी परेशानी है कि कम से कम इन्फेक्शन जो संक्रमण है वो नहीं फैले, इसका इन्होंने सख्त तौर पर ध्यान रखा है, एहतियात किया।
बिल्कुल बिल्कुल सही कहा अभिषेक आपने, कम से कम जागरूक हैं ये लोग। कई लोग इस बात को समझ नहीं रहे हैं, लेकिन कई वो जागरूक भी हैं। इनकी कहीं ना कहीं रोजी रोटी भी मारी गई है, जो इन्हें मजदूरी मिलता था वो भी इस दौरान LockDown के दौरान वो मजदूरी नहीं मिल पा रही है। ऐसे में क्या लग रहा है अभिषेक, ऐसे इलाके, कई ऐसे स्लम एरियाज हैं जहां पर बहुत ज्यादा दिक्कतें होती हैं, लोग घरों से बाहर नहीं निकल पा रहे हैं, वो काम पर नहीं जा पा रहे हैं। सबसे ज्यादा दिक्कत मजदूर वर्ग के लिए हो गई है। लगातार हम तस्वीरें दिखा रहे हैं, जहां से भी तस्वीरें आ रही हैं हम अपडेट करा रहे हैं दर्शकों को। ऐसे मजदूर जो हैं या ऐसी बस्ती है जहां पर इन्हें खाने पीने की अगर कमी हो रही है तो क्या वहां तक राशन या खाने पीने का सामान उनके घरों तक पहुंचाया जा रहा है?
जी बिल्कुल, कोशिश यही हो रही है। Dhanbad जिला प्रशासन ने इस वक्त में चौंतीस जगह जो है अतिरिक्त अगर कहें तो केंद्र शुरू किए हैं। मुख्यमंत्री दाल भात योजना तो पहले से चल ही रहे थे, उस योजना के अलावा अगर हम कहें तो अतिरिक्त चौंतीस पैंतीस केंद्र खोले गए हैं। इसके बाद पुलिस जन सहयोग से भी अलग अलग केंद्र खोले गए हैं पूरे जिले भर में कहें। और ह्यूमैनिटी जो यहाँ पे जो लोग हैं स्वयंसेवी संस्था, उन लोगों ने भी ह्यूमैनिटी ग्राउंड पर जो है काफी हद तक आगे बढ़ाया है। कुछ जो लोकल राजनेता हैं, लोकल जो जनप्रतिनिधि हैं, उन्होंने भी इसमें काफी अहम योगदान दिया है। और सबसे अच्छी बात यह है कि 50 से ज्यादा स्वयंसेवी संगठन इसको लेकर आगे आए हैं, मदद पहुंचा रहे हैं, लोगों को रसद पानी दे रहे हैं। कुछ जगहों पर खाना बंटवाए जा रहे हैं, कुछ कुछ जगहों पर जैसे रेड क्रॉस सोसाइटी के तहत Dhanbad उपायुक्त ने एक बड़ी पहल की है, वहां पर पैकेट जो है तैयार किए जा रहे हैं और उस पैकेट को स्थानीय लोगों के पास में जो भी गरीब लोग हैं उनको भेजे जाएंगे ताकि कोई तकलीफ नहीं हो, इसका ध्यान रखा जा रहा है। एक पैकेट का खर्च जो है करीब चार सौ रुपए आता है। तो कोशिश की गई है कि जो भी व्यक्ति मदद करना चाहता है वो सीधे तौर पर चाहे तो रेड क्रॉस के जो जरिए मदद कर सकता है। इसकी भी अपील Dhanbad उपायुक्त ने किया है। तो बड़ी पहल की गई, ऐसा नहीं कि किसी को भी भूखा नहीं कोई भी भूखा नहीं रहे, कोई भी भूखे नहीं मरे, इसका खास तौर पर Dhanbad के सभी लोग, सभी आम नागरिक ध्यान रख रहे हैं और प्रशासन तो ध्यान रख ही रही है। मुख्यमंत्री ने भी जो अपील किया है उसका लोगों पर काफी असर दिखा है। और जहां तक मैंने तस्वीर देखी है, अभी तक ऐसी किसी ने शिकायत नहीं की है कि वो दो दिन से तीन दिन से भूखा पड़ा है और उसे खाना नहीं मिल रहा है। यानी सूचनाएं मिलने के बाद तुरंत लोग अपने से आसपास के लोग मदद के लिए तैयार हो रहे हैं और ये अच्छी बात है। जी।
बिल्कुल अच्छी बात है अभिषेक, तमाम चीजों पर नजर बनाए रखिए। तमाम जानकारी के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। तो संवाददाता अभिषेक बता रहे थे कि अभी Dhanbad में लोग कहीं ना कहीं एक तरह से जागरूक दिख भी रहे हैं, हालाँकि जागरूक हैं भी कुछ लोग, लेकिन जाहिर सी बात है कि जिस तरह से प्रशासन गंभीरता बरत रही है, अब लोग घर से बाहर निकलने से पहले सोच रहे हैं, लेकिन कुछ लोग अभी भी दिख रहे हैं जो जरूरी कामों के लिए, ये जरूरी चीजों को खरीदने के लिए बाहर निकलते दिख रहे हैं।